दर्शकों नमस्कार, DHAKAD LIVE NEWS में आपका बहुत स्वागत है। आइए हम आपको राजस्थान के जो हालात हैं किसानों के, फसलें जो इस प्रकार से चौपट हुई, उससे छोटे से वीडियो के माध्यम से एक और जानकारी देने का प्रयास करेंगे। हम जिस खेत में इस वक्त खड़े हैं वो पिछली बारिश का आ, आपको याद दिलाना चाहेंगे। इसी खेत में पिछले बरसात में प्याज की फसल लगाई थी जो पानी से पूरी चौपट हो गई थी। उसके बाद सर्दी की फसल भी कुछ खास नहीं रही और अगर उसमें बात करें इस खेत में तो लहसुन और आ, असंग की फसल लगाई थी। लहसुन ने किस प्रकार से लोगों की हालत ख़राब करी है ये आपको पूरा पता है और असंग का भाव भी क्या रहा वो भी आपको पता है, बिल्कुल नील बटे सन्नाटा। उसके बाद दोबारा बरसात आई और यहाँ पर किसान ने सोयाबीन की फसल लगाई। सोयाबीन की फसल उसने जैसे तैसे कटवाई और उसके तुरंत बाद ही इतना तेज बारिश आना शुरू हुआ कि आप देख सकते हैं इस फसल की क्या हालत है। इस सोयाबीन की रियल वीडियोस के माध्यम से एक्चुअल स्थिति हम आपको बताना चाहेंगे क्या स्थिति है। ये आप देख सकते हैं क्या स्थिति है, किसानों को क्या कुछ मिलेगा इस फसल से, किसानों की क्या हालत हो रही होगी। आज किसान अन्नदाता रो रहा है, जो बदहाली किसान की है, बड़ी मेहनत से इतने सारे स्प्रे करके और वो फसल लगाता है, लेकिन जो किसानों की हालत हुई है वो आप इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे तो शायद कहीं ना कहीं झकझोर कर रख देगी ये वीडियोस आपको। आप देख सकते हैं पानी भरा हुआ है ये फसल, और ये तो कुछ भी नहीं है, हम आपको आगे दिखाने का प्रयास करेंगे क्या हालत हुई है किसानों की। यहाँ पर बने रहिएगा इस वीडियो के माध्यम से। पूरी सड़ान लेना शुरू कर दिया है फसल ने। ये देखिए आप, फफूंदी आना शुरू हो चुकी है। कोई गलत तथ्य नहीं है, रियल फैक्ट वीडियोस के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं। ये फसल उगना शुरू हो चुकी है, ये यहाँ पर फफूंदी आ चुकी है, बिल्कुल फसल पूरी तरीके से तबाह हो चुकी है, कुछ भी नहीं निकल रहा है इन फसलों में। ये आप देखिए, और अभी तक तो बिल्कुल खेत गीले हैं, कैसे इनको पलटेंगे किसान। ये आप देखें फली, क्या हालत है किसानों की। हम आपको और आगे दिखाएँगे। ये आप देखिए, ये आप देखें, ये किसानों की हालत है। ये ये देखिए, बहुत ही ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने ही हमने इस आ, पूरे के पूरे को आ, डाबी को उठाया था, पूरे सोयाबीन को उठाया था और ये सोयाबीन उगना शुरू हो चुकी है। Latest update DHAKAD LIVE NEWS के माध्यम से आप तक पहुंचा रहे हैं। हम आपको और दिखाएँगे। ये आप देखिए नज़दीक से, ये सोयाबीन उगना शुरू हो चुकी है।
ये हालात हैं किसानों के, बहुत ही लेटेस्ट कवरेज ये हालत है किसानों की। फसलें किस प्रकार से उगना शुरू हो चुकी है, क्या करेगा किसान, कितनी बदतर स्थिति हो चुकी है किसान की। न घर के रहे न घाट के, बहुत बुरी स्थिति। इससे भी आगे हम आपको लिए चलते हैं और वो कवरेज दिखाना चाहेंगे जिसको देखकर आपकी रूह कांप जाएगी। ये देखिए, ये देखिए, आपको लगता है ना DHAKAD LIVE NEWS ऐसी कवरेज शायद अभी कुछ समय से नहीं दिखा रहा, लेकिन आज हम आपको दिखा रहे हैं बहुत ही दर्दनाक किसान की हालत। ये देखिए, और ये सोयाबीन कहाँ पड़ी है आप देखिए, ये पानी भरा हुआ है, ये पानी के बीच पड़ी है ये फसल। और कब इसमें खेत में प्रवेश करेगा किसान और कब इस फसल को काटेगा, आ, निकालेगा। यहाँ से देखा आप स्थिति, आगे बढ़ना बहुत मुश्किल हो रहा है किसान भाइयों। ये देखिए आप, फसल चौपट हो गई है, कुछ बचा ही नहीं, खत्म सी फसल हो गई। ये देखिए पूरा खेत पानी से लबालब है, बहुत बुरी स्थिति है। अब हम आगे जैसे जा रहे हैं बड़ी मुश्किल से पहुँच पा रहे हैं, फिर भी आपके लिए वीडियो बनाने का प्रयास कर रहे हैं। ये देखिए पानी से लबालब है ये खेत। क्या किसान बोएगा, क्या निकालेगा, मजदूरों को क्या देगा, मशीन वालों को क्या देगा, क्या कटिंग करेगा। किसान भाइयों, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और बताने का प्रयास करें, सरकार तक पहुंचाने का प्रयास करें कि सरकार जो कहीं ना कहीं इस वक्त सपोर्ट कर सकती है किसान भाइयों को, उसमें क्यों इतनी देरी हो रही है और मुआवजा और अधिक से अधिक मिले सरकार से, ऐसा कुछ प्रयास हो सभी के सहयोग से। DHAKAD LIVE NEWS ने तो अपना प्रयास कर दिया है इस वीडियो के माध्यम से। ये आप देखें, ये स्थिति है जिस प्रकार से पानी भरा हुआ है। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और मुआवजा प्राप्त करने के लिए सरकार ने भी एक, अ, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के माध्यम से प्रयास किया है। उसकी अगर आप, आ, प्रोसेस करना चाहते हैं तो ट्रेडिशनल एग्रोटेक फार्मिंग यूट्यूब पे चैनल पर जाकर आप वहां पर देख सकते हैं। इस वीडियो को बहुत अच्छी कमाल की वीडियो बनाई है, बहुत अच्छा योगदान दिया है और कमाल के लोग देख रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए कितनी बुरी स्थिति है, पूरा का पूरा खेत जलमग्न है। क्या फसल बोएगा, क्या काटेगा, क्या निकालेगा, मजदूरों को क्या देगा और खुद के लिए क्या रखेगा, दीपावली कैसे मनाएगा, घर का रंग रोगन पेंट पुताई कैसे होगी, खुशहाली कैसे आएगी, बच्चों की पढ़ाई कैसे होगी। कमाल की दर्दनाक ये कहानी है किसानों की, बहुत कमाल की हम नहीं कह सकते हैं, बहुत दुख भरी है। क्या करेगा किसान ऐसी स्थिति में, ये आप देख सकते हैं।
ये उसी खेत का वीडियो है, कोई अलग खेत का वीडियो नहीं है। बहुत बुरी स्थिति है भाइयों, आपसे निवेदन है कि अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और बड़ी बात, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें जिससे कि किसान भाइयों की वास्तविक स्थिति आम एक एक आम आदमी तक, सरकार तक पहुंच सके। DHAKAD LIVE NEWS का छोटा सा इस वीडियो को बनाने का इतना सा मकसद था जिससे कि आपको सच्चाई मालूम हो सके कि लगातार क्या स्थिति बनी हुई है किसान की। मैंने पहले भी अवगत कराया है, ये वही खेत है जहां पर पिछली बरसात में किसान ने प्याज लगाए थे, सारे ख़त्म हो गए इस तेज़ बरसात की वजह से, मिला कुछ नहीं, जीरो, इवन तक कि निकाल भी नहीं पाए, वहीं के वहीं ख़त्म हो गए। उसके बाद सर्दी में लहसुन और असंग की फसल लगाई, लहसुन की फसल ने थोड़ी बहुत निकली, उसके बाद क्या भाव रहा आज दुनिया जानती है। नील बटा सन्नाटा है। जिस किसान के पास वो लहसुन पड़ा हुआ है, अभी भी खेत में, घर में रखा हुआ है, पड़ा हुआ है, सड़ रहा है, बेकार है, क्योंकि मार्केट में ले जाता है तो भाव नहीं मिलता है, इसलिए वो घर पर ही शोभायमान हो रहा है। असंग तो खड़ी खड़ी खेत में ख़त्म ही हो गई क्योंकि उसका भाव नहीं था। तो दर्शकों, हमारा कवरेज आपको अगर किसान भाइयों के लिए हित में ज़रूरी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, अपना प्यार दीजिएगा और पहली बार प्लेटफॉर्म पर आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे कि आपको अगली अपडेट मिले। मैं फिर निवेदन कर रहा हूं कि ये वीडियो वास्तव में दिल को छू गया हो तो हमारे लिए ना सही, किसान भाइयों की आत्मा के लिए, उनके स्वार्थ के लिए, उनके हित के लिए, उनका स्वार्थ नहीं, उनके हित के लिए, उनके बच्चों की भलाई के लिए सरकार तक इस वीडियो को अधिक से अधिक पहुँचाइएगा, जिससे कि हमारे इस वीडियो को बनाने का कहीं ना कहीं हमारा जो सोच थी वो पूरा हो सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।